नमस्कार नैशनल इंडिया नियूज देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ आकिल रजाप गोतम गंभीर पूर्व किर्गेटर और अभी अभी पूर्वी दिल्ली से सांसाच चुन कर गए हैं उन्हें अभी काफी समझ और सीखने की जरूरत है ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उन्हीं के निताओं ने उन्हें सला दी है सला क्यों दी है क्योंकि उन्होंने गुड़गाओं का जो केस है उस पर एक पृतिकरिया दी थी उस पृतिकिरिया में उस ट्वीट में उन्होंने निंदना की थी उस घटना की और कारवाई की मांग की थी ताकि ऐसा ना हो सके और उन्होंने ये भी हवाला दिया था कि एक सैकुलर देश है इसमें सभी धर्मों का सम्मान होना चाहिए किसी को धार्मिक तोर पर पिडित नह उन्हें ये ट्वीट किया कुछ कट्रवाधी हिंदू लोग, हिंदू संगठन के लोग और उनकी पार्टी के लोग उन्हें ट्रोल करने लगे ये कहकर कि शायद उन्हें किसी सेकुलर कीडे ने काट लिया है सवाल यह नहीं है कि कौन सी जनता उन्हें ट्रॉल कर रही है सवाल यह है कि उन्हीं के नेता भी उन्हें एडवाइस देने लगे हैं कि उन्हें उन्होंने शायद कुछ गलत कर दिया हो क्योंकि उन्हें नहीं पता है अभी अभी वो BJP में शामिल हुए है और गोतम गंभीर का सोवा कि ये रहा है कि पार्टी में शामिल होने के साथ ही वो चुनाव भी जीत गए हैं लेकिन अभी शायद राजनीतिक समझ बीजेपी के हिसाब से कम है क्योंकि बीजेपी की राजनीतिक समझ जो है उसके अनुकूल वो ठीक या फिट नहीं बैट रही है शायद यही वज़ा है जो उन्होंने बिना जाने बिना समझे इस तरहां का ट्वीट कर दिया हाला कि अगर समाने तोर पर देखा जाए तो ट्रीच में कोई गलती नहीं थी वो एक कारवाई की मांग कर रहे थे कि इस तरहां की घटनाएं नहीं होनी चाहिए अब इसमें प्रतिक्रियाएं जो लोगों की आई हैं जो सपोर्टर्स की आई हैं बीजेपी के या बाकी हिंदु दलों के नेता की आई हैं वो चीज अलग है लेकिन बीजेपी के नेताओं का क्या रियक्शन है वो अपने आप में और जादा नेंदिनी है अगर हम आप देखें तो लोग उनसे हिसाब मांगने लगे कि बीजेपी कारे करताओं की जब हत्या हुई थी वो तो वो कहां थे कितने लोगों के साथ गलत हुआ है तो वो लोग कहां थे तो गोतम गंबिर कहां थे उस पर सवाल क्यों नहीं उठाया इस तरीके के सवाल इस तरीके के जवाब उनसे गौतम गंबिर से मांगने लगे लेकिन अफसोस होता है कि क्या कोई घटना बीच जाए तो उस घटना के एवज में जो नई घटना जन्द हो रही है जन्द दिया जा रहा है एक नई घटना को क्या उसके खिलाफ नहीं बोला जाना चाहिए सवाल यह नहीं है कि आप कौन सी पार्टी से तालुक रखते हैं कौन सी विचारधारा पर चलते हैं लेकिन सवाल यह भी बहुत जरूरी हो जाता है कि आप at least सही और समझ तो रखते हैं उस सही समझ के साथ आप प्रतिकरिया देते हैं और उस घटना के और यही वज़ा रही जो दिली के प्रदेश अध्यक्ष बीजेबी के मनोज तिवारी को कूदना पड़ा और उन्हें अपने समर्थों को और उन दलों को समझाना पड़ा जो इसका विरोध करे थे उस घटना का विरोध नहीं कर रहे थे गोतम गंभीर की प्रतिकरिया का वि चाहिए कि इस तरह की अववाओं से वो गुमरा नहों जाएं और पूर्वी दिल्ली के सांसद गोतम गंभीर भी यही कहना चारे थे बड़ी मास्यूमियत के साथ अब आप समझे इस तरह की अववाओं से लोग गुमरा नहों जाएं यह कहने की कोशश की मनोज तिवारी तो क्या ये अववा थी ये जो घटना जिसको अलग-अलग वेबसाइट से अलग-अलग मीडिया ने छापा है अलग-अलग अख़ारों ने छापा है टेलिवीजन पर भी चीज़ें चली है तो क्या ये अववा थी और अववा थी तो इस तरीकी की अववा के खिलाफ तो का आप में जुर्म है तो गोतम गंभीर की इस पर तिकरेग उन्होंने कहा कि वो मासूमियत के साथ उन्होंने कह दिया था लेकिन लोगों को इस तरह की अव्वाव का दिहान रखना चाहिए साफधान रहना चाहिए और इसमें गुम्राना हो जाएं इस वए से तो यह चीज़ इसके बाद गोतम गंभीर ने मजबूरी में दूसरा भी ट्विट किया क्योंकि वो बीजेपी का एक हिस्सा है और बीजेपी के सांसद है तो मजबूरी रही होगी क्योंकि कई नेताओं ने उनका विरोध जटाया था गोतम गंभीर के इस ट्विट के बाद बीजेपी कई काई नेताओं नराजगी जताई एक खबर ये है नराजगी इसलिए जताई है क्योंकि हर्याना में बीजेपी की सरकार है और इस तरहां के सवाल करना या कारवाई की मांग करना कहीं न कहीं बीजेपी के अगैंस तो नहीं है ये उनके मनमा आ गया और उन्होंने ये भी सोचा होगा कि कहीं विपक्ष इसे मुद्दा बना कर बीजेपी के खिलाफ खड़ा तो नहीं करेगा लेकिन गोतम गंभीर जी को इतनी शायद समझ नहीं होगी और वो सैकलरवाद की बात कर गए तो इसे लेकर कई नेताओं ने नाराज़गी चताई गोतम गंभीर के लिए तो गोतम गंभीर ने फिर वापस एक ट्वीट किया और क्या कहा वो मैं आपको बताता हूँ गोतम गंभीर ने अगले ट्वीट में कहा कि मैं सिर्फ गुडगाओं में जो हमला हुआ है उसकी बात नहीं कर रहा था मैं सब जगा की बात कर रहा था कि जाती के नाम पर हिंसा या उत्पीडन करना निंदिनी है ये नहीं होना चाहिए सही शुरता को लेकर उन्होंने आगे कहा कि यही वो भाव हैं जिन पर भारत की निव टिकी है सही शुरता और सबका साथ मिलकर आगे बढ़ना है ये उन्होंने कहा तो कहने का मतलब यही है कि जब उन्हों सैकलरवाद की बात कर रहे थे या घटना की निंदा की बात कर रहे तो इसमें ये भी दिहान रखना होगा कि वहाँ पर सरकार किसकी अगर अपनी सरकार है तो उसके खिलाफ नहीं बोलना चाहिए यही गोतम गंभीर को समझाने की बीजेबी की नेता कोशिश कर रहे थे अब मुझे उमीद है कि गोतम गंभीर समझ गए होंगे और आगे से इन चीजों का खयाल रखेंगे कि अगर घटना होती है और उसके खिलाब बोलना है तो कब बोलना है कब कौन से राज्ये से खबर आती है और उस राज्ये में सरकार किसकी है बोलने से पहले है इन चीजों का धियान रखना चाहिए क्योंकि अब तो सांसत बन गए हैं पूर किर्गटर नहीं रहे हैं तो ये नेता समझानी की कोशिश कर रहे थे और इसका जबाब आप ट्वीट देख सकते हैं गौतम गंबीर ने ट्वीट करकर दिया है ये इस तेश का सैकल उबरात के खिलाफ बोलने का नतीज़ा है बाकि आप बेहतर समझते होंगे कि किस तरीके की बीजेपी की आइडलोजी है जिसको गौतम गंबीर सायथ समझने में अभी नाकाम हुए है लेकिन उम्मित करते हैं कि आगए समझ जाएंगे आप देखते रहे हैं नेशनल अंडे नियूस बहुत शुक्रिया